नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ओपो आर फाइफ या फिर किसी भी ओपो मोबाइल में इनसफिशेंट स्टॉरिज प्रॉब्लम को कैसे आप हमारे हम कम एप्लिकेशन चलाने के बाउजित भी जो है हमारा स्टॉरेज यहां पर फूल दिखाता है तो कैसे आप अन्वांटेट इस पैसे को अन्वांटेट जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यह देखने के बाद दोस्तों आप पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा आप चाहों तो चेक आउट कर सकते हैं यहां पर देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको प्लेस्टोर पर जाना है प्लेस्टोर पर जाने के बात में यहां पर आप देख सकते हैं एक तब वह duplicate बन जाता है, video duplicate बन जाता है, ठीक है, उसके वज़े से यहाँ पर 30% storage वह बिना मतलब के खा के रहता है, ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों आपको यह application डाउनलोड करना है, और इसे open करना है, ठीक है, अभी दोस्तों यह application के जरिये से भी कैसे fix करना है बताऊंगा, आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते है, video के साथ बने रहेगा, तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, simply आपको यहाँ पर, चलिए मैं back आता हूँ यहाँ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, full duplicate scan पर click करके यहाँ पर, duplicate file पढ़ा हुआ है, मेरे यहाँ पर आप देख सकती हूँ, ठीक है, अभी देखें, यहाँ पर 180 file पढ़ा हुआ duplicate, आप सोच के देखें, एक file यहाँ यह दि 10 MB कर रहेगा, तो आप सोच के देखें, यहाँ पर 180 file कितना होगा, 1.8 GB का आपके अंदर में, fall to space जो है, वो खाक ठीक है, तो दोस्तो यह था आपका एक उपाई, जिसके मदद से आप duplicate file जो है, वो डिलेट कर सकते हैं, अभी दूसरा तरिका क्या आए कि दोस्तो आपको अपने mobile के settings पर जाना है, और इसके बाद में दोस्तो यहाँ पर आपको application manager पर आपको जाना है, हर mobile में अलग अलग mobile में शायद शो करें, apps या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है, अभी क्या होता है कि दोस्तो हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते हैं, heavy application जैसे कि हो गया, facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया, इसमें क्या होता है कि दोस्तो हमारा जो है data जो है, हम search करते है, login वगरा करते है तो वो सारा details save होके रहता है, हमारा यहाँ पर inbuilt memory के अंदर, तो उसी के वज़से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है, अभी suppose कि मैंने facebook को open किया, यहाँ पर app पे, अभी यहाँ पर storage usage में चला गया, तो आप देख सकते कि 417 total यहाँ पर MBA मतलब लेके रखा है, ठीक है, अ तो दोस्तों यहाँ पर कम से कम 300 MB आपका बच चुका है, तो यह करने के बाद सिर्फ इतना ही है कि आपका facebook logout हो जाएगा, आपको re-login करना होगा, तो दोस्तों यह एक तरीका है, एक एक one by one करके आप यह data clear कर सकते हैं, हर application का, ठीक है, अभी third option क्या है कि दोस्तों, यह सा सारा खतम हो जाएगा, तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेंगे, तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा, तो यह तीन उपाए था दोस्तों मैंने आपको बता दिया, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, thanks watch.